ये कहानी तीन दोस्तों की है तीन दोस्त, अर्जुन, विवेक और नील हमेशा साथ रहते थे एक दिन उन्होंने जंगल जाने का फैसला किया अर्जुन ने कहा हमें जंगल में क्या करना चाहिए? चलो एक रोमान्चक खोज में निकले वे जंगल में पहुँचे और वहां उन्होंने एक पुराने मंदिर को देखा मंदिर के अंदर चलते हुए उन्हें एक रहस्यमई तिजोरी मिली यह क्या है? हमें देखना चाहिए लिकिन ये बहुत डराबना लगता है वे धीरे धीरे तिजोरी को खोलने लगे और उसमें उन्हें एक पुरानी किताब मिली उस किताब में लिखा था जो सच्चा और विश्वासी होता है उसे कभी कोई खत्रा नहीं होता यह किताब हमारे लिए एक संदेश है हाँ, हमें अपने दोस्तों पर विश्वास रखना चाहिए हमें मिलकर किसी भी मुश्किल का सामना करना चाहिए और उसके बाद वे वापस गाम की ओर चले और वहाँ उन्होंने एक गहरी दोस्ती का वाइदा किया इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि सच्ची दोस्ती और विश्वास हमारी जिंदगी में कितना महत्वपूर्ण होता है जब हम अपने दोस्तों पर विश्वास करते हैं और मिलकर हर मुश्किल का सामना करते हैं तो हम हर मुश्किल को पार कर सकते हैं इसके साथ ही हम अपनी ये बाली कहानी का अंत करते हैं या अगली वीडियो में मिलते हैं एक और रोमेंटिक कहानी के साथ धन्यवाद दोस्तो